हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का फिर से एक बार स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग देखने वाले हैं Research Aptitude का, ये हमारा क्लास 11 है जिसमें हम लोग देखेंगे रिसर्च आर्टिकल राइटिंग फॉर्मेट को। तो इससे पहले वाले video लेक्चर को वीडियो में भी मैंने आर्टिकल राइटिंग फॉर्मेट पे मैंने video लेक्चर बनाया था, जो काफ़ी लेंदी video लेक्चर है ना, जिसमें मैंने डिटेल में समझाया है सभी फॉर्मेट्स को, जैसे एमएलए फॉर्मेट हो गया, क्या आपका एपीए फॉर्मेट हो गया, शिकागो फॉर्मेट हो गया, इन सब चीज़ों को इससे पहले वाले video लेक्चर में क्लास टेन वाले video लेक्चर में मैंने डिटेल में समझाया। उसमें क्या था कि मैंने उसमें हर एक चीज़ को बताया है, जैसे कि बुक चैप्टर के लिए रेफरेंस कैसे लिखेंगे, है ना, बुक के लिए रेफरेंस कैसे लिखेंगे, वेब पेज हो वेब पेज हो गया, इन सब चीज़ों को मैंने डिटेल में इससे पहले वाले video लेक्चर में एक्सप्लेन कर दिया है, तो आप उसको भी देख सकते हैं अगर आपको डिटेल में जानकारी चाहिए कि रिसर्च पेपर को कैसे लिखा जाता है, रिसर्च आर्टिकल को कैसे लिखा जाता है। बट आज के video लेक्चर में मैंने क्या किया है, जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, मेनली एग्जाम में क्या आता है कि जो रिसर्च का जो आर्टिकल लिखते हैं, जो हम पेपर लिखते हैं ना, उसमें रिसर्च आर्टिकल लिखने के लिए आता है, तो उसको हम लोग मेन यहाँ पर देखेंगे जनरल के लिए जो यूज़ करते हैं हम लोग, जो भी हम जनरल के लिए रिसर्च आर्टिकल लिखते हैं वो हमारे लिए एग्जाम में मेनली यूज़फुल होता है, मेन वहीं से क्वेश्चंस पूछा जाता है, तो उसको इसलिए मैंने इस video लेक्चर में थोड़ा समराइज़ किया है और कम समय में मैं उसको एक्सप्लेन करने का ट्राई करूंगा। तो अगर आपको डिटेल में जानकारी चाहिए, डिटेल में समझना है, तो आप क्या करें, इससे पहले वाले video लेक्चर को देखें जो क्लास टेन का है, दस, दसवां क्लास है जो Research Aptitude का। इस video लेक्चर में हम मेन जो चीज़ जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है उसको मैं इस video लेक्चर में कवर करने वाला हूँ। ये बहुत कम टाइम का video लेक्चर होगा जिसमें आपको बहुत आसानी से कंपैरिजन के साथ हम पढ़ पाएंगे, ठीक है। तो चलिए फिर देख लेते हैं क्लास इलेवेंथ में देखते हैं रिसर्च आर्टिकल राइटिंग फॉर्मेट, इसमें हम लोग यही सब देखेंगे, है ना, जो मैंने पहले ही बता चुका हूँ कि MLA writing, APA, Chicago, important MCQs, इन सब चीज़ों को आज video लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले देखिए, हम डायरेक्टली यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ, है ना। सबसे पहले एक एक एग्जाम्पल, मतलब ये आज के video लेक्चर में हम मैक्सिमम केस में एग्जाम्पल पे फोकस करने वाले हैं, है ना। एक एक एग्जाम्पल मैं तीनों फॉर्मेट्स के लिया है, इससे क्या होगा आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगा तीनों फॉर्मेट्स का, है ना। अगर क्वेश्चन आता है तो हमें कंपैरिजन करके पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। इससे पहले वाले video लेक्चर में क्या हुआ था, मैं बहुत ही ज़्यादा डीपली उसमें बताया गया है, बहुत डिटेल में उसमें एक्सप्लेन किया गया है, तो थोड़ा वो लेंदी हो जा रहा है, है ना। इसलिए मैंने सोचा कि इसको एक क्यों ना एक video लेक्चर में थोड़ा कम समय में उसको एक्सप्लेन करने का ट्राई करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए एपीए फॉर्मेट। तो एपीए फॉर्मेट होता क्या है, तो है ना, American psychological association, full form तो मैंने बताया इससे पहले वाले video लेक्चर में, उसको भी देख सकते हैं, अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन फॉर्मेट है, ठीक है। तो देखिए इसमें होता क्या चीज़ है, इसका एग्जांपल हम सीधा देख रहे हैं। तो ऑथर्स का लास्ट नेम पहले रहेगा, पहला चीज़ समझिए, ऑथर्स का लास्ट नेम, फिर उसका इनिशियल लेटर रहेगा, इनिशियल लेटर समझिए, है ना। जैसे यहाँ पर देखिए एस, यहाँ पर देखिए चुंग जो है इसका एग्जाम्पल में चुंग क्या है, इसका लास्ट नेम है ऑथर का, और एस क्या है, मान लीजिए स्मिथ चुंग नाम रहा होगा इसका, क्या रहा होगा इसका नाम रहा होगा राइट ऑथर का स्मिथ चुंग, ठीक है। तो इसका लास्ट नेम ये हो गया, ऑथर का पहले लिख दिया गया, और इसका पहले नेम का ना एक लेटर को बस लिखा जाता है, फर्स्ट नेम का पूरा नाम नहीं लिखा जाता है। किसमें, एपीए फॉर्मेट में जो फर्स्ट लेटर का सिर्फ पहला लेटर लिखा जाता है। तो इसका क्या लिखेंगे, चुंग लिखेंगे, फिर इसके बाद कॉमा यूज करेंगे। देखिए यहाँ पर लिखा भी है, ऑथर का लास्ट नेम के बाद क्या है, कॉमा यूज करना है, फिर इनिशियल नेम का लिखना है, फिर आपको क्या लिखना है, फुल स्टॉप। तो इसलिए यहाँ पर ऐसे लिखा है, देखिए क्लियर हो गया। अब इस चीज़ को याद रखना है, एपीए फॉर्मेट में पूरा फर्स्ट नेम लिखा नहीं जाता है, फर्स्ट नेम का पहला लेटर ही लिखा जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद फुल स्टॉप है, एक कॉमा और फुल स्टॉप को आप अच्छे से देखिए, है ना। फिर ईयर ऑफ पब्लिकेशन को ब्रैकेट में लिखा जाता है, देखिए ईयर ऑफ पब्लिकेशन कितना लिखा है, 2017। उसके बाद फिर फुल स्टॉप, फिर title of the article, article का टाइटल क्या था, तो fostering parasocial relationship with celebrities on social media. उसके बाद ये सेमी कॉलन, फिर उसके बाद देखिए इम्प्लीकेशन फॉर सेलिब्रिटी इंडोर्समेंट। अब इसको समझिए, तो इसमें दो टाइप के टाइटल हम लोगों ने देखा, तो एक को बोलेंगे मेन टाइटल और दूसरे को बोलेंगे सब टाइटल, समझ लेते हैं, है ना। तो यहाँ से लेकर के जैसे चुंग कॉमा देखे हमने एस फुल स्टॉप 2017 के बाद जो टाइटल है ये, ये एक पूरा टाइटल क्या है आपका, ये मेन टाइटल है, मान के चलिए मीडिया तक आपका मेन टाइटल है ये, है ना। उसके बाद इधर से इम्प्लीकेशंस फॉर सेलिब्रिटी इंडोर्समेंट, ये क्या है हमारा सब टाइटल है। तो जो मेन टाइटल है उसका भी लेटर को, फर्स्ट लेटर को हमें कैपिटल लिखना है, और जो सब टाइटल के फर्स्ट लेटर को भी हमें क्या करना है, कैपिटल में लिखना है। बाकी सब आपका किसमें रहेगा, आपका स्मॉल लेटर में रहेगा। कैपिटल लेटर में कौन सा रहेगा, मेन टाइटल का फर्स्ट लेटर और सब टाइटल का भी फर्स्ट लेटर रहेगा। और ये सेमी कॉलन का यूज भी आपको करना है। जैसे मान लीजिए मेन टाइटल है ये, है ना, मेन टाइटल का हेडिंग है, उसके बाद ये रहेगा, फिर आपका सब टाइटल रहेगा। तो इसका भी पहला लेटर कैपिटल और इसका भी पहला लेटर कैपिटल होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए टाइटल ऑफ द जर्नल, जिस जर्नल में पब्लिश हुआ है वो पेपर, जिस जर्नल में पेपर पब्लिश हुआ है, टाइटल ऑफ द जर्नल क्या है, तो साइकोलॉजी एंड मार्केटिंग। तो देखिए इसको किसमें लिखा है, इटैलिक में लिखा गया, मतलब थोड़ा थोड़ा तिरछा लिखा जाता है, है ना। तो इटैलिक फॉर्म में लिखना है टाइटल ऑफ द जर्नल को साइकोलॉजी एंड मार्केटिंग। उसके बाद वॉल्यूम जिस भी है ना 34.4 वॉल्यूम है, फिर सब में कॉमा है, कॉमा और फुल स्टॉप को आपको भूलना नहीं है। अगर क्वेश्चंस पेपर में सीधा एग्जांपल्स में लिख दिया गया कि इसमें से कौन सा एपीए फॉर्मेट में है, तो आपको कॉमा और फुल स्टॉप को याद तो रखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद पेज नंबर देखिए पेजेस लिखा है तो 481 से लेकर के 495 पेजेस हो गया ये। फिर उसके बाद फिर उस फुल स्टॉप है, उसके बाद जो भी आपको लिंक देना है वो डायरेक्टली आप यहाँ पे लिंक दे सकते हैं, ठीक है। तो एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं और समझते हैं पूरे एक एक करके, है ना। हम लोगों ने देखा है, इसको एक बार फिर से मैं रिवाइज करा रहा हूँ आप लोगों को, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है।
देखिए अब एक एक करके मैं बोलते जाऊंगा, आप समझिए उसको। तो सबसे पहले ऑथर का लास्ट नेम रहेगा, फिर कॉमा है, फिर इनिशियल नेम का पहला लेटर रहेगा, ठीक है, फर्स्ट नेम का पहला लेटर रहेगा, फिर फुल स्टॉप है, फिर आपको ब्रैकेट में क्या लिखना है, ईयर ऑफ पब्लिकेशन को लिखना है, फिर फुल स्टॉप है, फिर टाइटल ऑफ द आर्टिकल को लिखना है। टाइटल में दो चीज़ रहता है, मेन आर्टिकल, मेन टाइटल और सब टाइटल। तो मेन टाइटल, टाइटल के बाद सेमी कॉलन जो रहेगा डबल डॉट वाला, उसके बाद फुल स्टॉप है, फिर title of the journal, title of the journal को इटैलिक फॉर्म में लिखेंगे, फिर कॉमा है, कॉमा के बाद वॉल्यूम और इशू नंबर लिखेंगे, फिर कॉमा, फिर पेज नंबर लिखेंगे, फिर फुल स्टॉप है, फिर आपको लिंक को लिख देना है। तो ये होता है एपीए फॉर्मेट में लिखना। तो एपीए फॉर्मेट को बहुत आसानी, आसान तरीके से हम लोगों ने समझा है और डिटेल में समझना है एपीए फॉर्मेट क्या है हर एक चीज़ को, तो इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर को आप देख सकते हैं, ठीक है। क्लियर है एपीए फॉर्मेट। अब हम चलते हैं अपना नेक्स्ट एमएलए फॉर्मेट्स में, बहुत जल्द स्पीड में करनी है ना। एमएलए फॉर्मेट, एमएलए का फुल फॉर्म होता है मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन, याद रखेंगे मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन फॉर्मेट, ठीक है। इसमें भी देखिए ऑथर का लास्ट नेम, इसमें भी पहला कंडीशन क्या है, ऑथर का लास्ट नेम। अब देखिए एग्जाम्पल में समझेंगे, तो एग्जाम्पल में लिखा है इसमें विलियम डेटन्स मान लेते हैं ना, विलियम समझते हैं, विलियम्स डेटन करके है, तो डेटन इसका क्या लास्ट नेम है। तो देखिए फर्स्ट में लिखा गया है लास्ट नेम को, उसके बाद क्या है, उसके बाद देखिए फर्स्ट नेम, इसमें पूरा लिखना है फर्स्ट नेम को। उसमें क्या किया था हमने, डब्लू बस को लेते है ना, अगर एपीए फॉर्मेट में आपको लिखना रहता तो राइटर का फर्स्ट नेम का पहला लेटर बस लेते और डॉट लगाते, लेकिन इसमें क्या विलियम्स को पूरा लिखना है। देखिए लिखा है यहाँ पर डॉटन्स के बाद कॉमा, कॉमा के बाद विलियम्स को पूरा लिखा है। उसके बाद यहाँ पर डबल हेडेड एरो लगाना है आपको, डबल हेडेड एरो मतलब इस टाइप का आपको एरो लगाना रहता है किसमें, एमएलए फॉर्मेट में। तो अगर आपको इस टाइप का एरो दिखेगा मतलब आप समझ जाना कि वो एमएलए फॉर्मेट में है, अगर ये एरो नहीं है मतलब वो एमएलए फॉर्मेट में नहीं है। क्लियर। तो देखिए यहाँ पर तो सबसे पहले क्या है जनरल आर्टिकल टाइटल, तो जो भी जनरल में जो आर्टिकल का टाइटल है, मतलब जो भी आर्टिकल्स का टाइटल है उसको लिखना है। तो देखिए क्या लिखा है, language retention in multilingual children, ये हो गया टाइटल आपका, एरो के अंदर में है, डबल हेडेड एरो के अंदर में। फिर आपका जनरल का नेम, और जनरल का नेम कैसा है, इटैलिक में है। तो देखिए जनरल का जनरल ऑफ लिंग्विस्टिक, यही क्या है हमारा जनरल है, जनरल ऑफ लिंग्विस्टिक, ठीक है। फिर उसके बाद वॉल्यूम का नंबर लिखना है, वॉल्यूम नंबर, फिर, फिर ईयर आता है, उसके बाद पेज नंबर आता है, देखिए पेज पी पी डॉट लिखा है, पे, पेज रेंज आता है, उसके बाद आपका लिंक आता है। क्लियर है, ये एमएलए फॉर्मेट का है। एक बार और देख लेते हैं इसको, एक एक करके समझेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। आपको ध्यान रखना है कि किसमें फर्स्ट नेम का ओनली पहला लेटर को लेते हैं, किसमें फर्स्ट नेम का पूरा लेटर को लेते हैं, आपको याद रखना पड़ेगा और इसको अच्छे से समझना पड़ेगा। तो सबसे समझिए, ऑथर का लास्ट नेम, फिर कॉमा, फिर पूरा फर्स्ट नेम, फिर फुल स्टॉप, फिर डबल हेडेड एरो में जनरल का आर्टिकल लिखना है आपको, टाइटल लिखना है, सॉरी टाइटल लिखना है, है ना, जो भी टाइटल है उसका, और डबल हेडेड एरो में फिर फुल स्टॉप है, टाइटल से डबल हेडेड एरो से पहले फुल स्टॉप है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद जनरल का नेम लिखेंगे, जनरल का नेम इटैलिक में रहेगा और कॉमा रहेगा, फिर वॉल्यूम रहेगा, फिर उसका कॉमा रहेगा, फिर नंबर रहेगा, फिर कॉमा रहेगा, फिर ईयर रहेगा, फिर कॉमा रहेगा, फिर पेज पीपी लिखागा, और उसके बाद फुल स्टॉप रहेगा, पेज का रेंज लिखना है और डी ओ आई का डॉट लिखना है। अब देखिए एक चीज़ अब इसमें नया चीज़ है जिसको मैं बताऊंगा अभी आपको। देखिए इसमें जो जनरल का जो टाइटल है, जैसे हम लोगों ने एपीए फॉर्मेट में क्या देखा था, जो जनरल का टाइटल का पहला लेटर को देखा था हम लोगों ने एफ, देखिए यहाँ पर एफ जो है कैपिटल में है और आई कैपिटल में था, बाकी सब किस में था, स्मॉल में था। लेकिन यहाँ पर देखिए लैंग्वेज में आर भी कैपिटल है, रिटेंशन का भी कैपिटल है, मल्टीलिंगुअल का भी कैपिटल है, चिल्ड्रन का भी कैपिटल, मतलब मेन मेन वर्ड जो होता है ना इसमें सब के सब का पहला लेटर कैपिटल होता है। तो आप डायरेक्टली देख करके पहचान लेंगे कि एमएलए फॉर्मेट में है कि वो एपीए फॉर्मेट में, क्योंकि एपीए फॉर्मेट में पहला लेटर बस कैपिटल होता है, उसके बाद अगर सब टाइटल हो तब उसका लेटर पहला भी कैपिटल होगा, लेकिन इसमें पूरा वर्ड जो है कैपिटल में होता है, इसे है ना लैंग्वेज, रिटेंशन, मल्टीलिंगुअल, चिल्ड्रन, ये सब क्या मेन मेन वर्ड है, तो सभी वर्ड को आपको किस में लिखा जाता है, कैपिटल लेटर में लिखा जाता है। ये डिफरेंट है एमएलए फॉर्मेट का। तो एपीए और एमएलए फॉर्मेट में हमने समझ गया। तो पहला हमने क्या देखा डिफरेंस एपीए और एमएलए में, एपीए में फर्स्ट नेम का ओनली फर्स्ट लेटर लिखा जाता है, लेकिन एमएलए फॉर्मेट में फर्स्ट नेम को पूरा लिखा जाता है, टाइटल को डबल हेडेड एरो में लिखा जाता है और कैपिटल लेटर होता है, ठीक है। जनरल का नेम इटैलिक में ही होता है, वॉल्यूम नंबर लिखा जाता है। इन सब चीज़ों को हम लोगों ने डिटेल में समझ लिया एमएलए फॉर्मेट को, ठीक है। देखिए इस वीडियो लेक्चर को बनाने के पीछे रीज़न यही है ताकि आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाए। इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में क्या है, थोड़ा डीपली बताया गया है, है ना। अब हम देख लेते हैं शिकागो फॉर्मेट का, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इन तीनों फॉर्मेट से ही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए ऑथर का लास्ट नेम, इसमें भी पहले ऑथर का लास्ट नेम लिखेंगे, जैसे एंड्रेफ मान लीजिए लास्ट नेम है इसका। फिर फर्स्ट नेम पूरा लिखना है फर्स्ट नेम को, इसमें एपीए जैसे ओनली पहला लेटर को लिख के डॉट नहीं लगाना है, पूरा लिखना है फर्स्ट नेम को। जैसे व्लादिमीर, व्लादिमीर क्या है, पूरा नेम है, मान लीजिए इसका नाम क्या रहा होगा साइंटिस्ट का, व्लादिमीर एंड्रेफ, तो एंड्रेफ क्या है उसका लास्ट नेम, फिर कॉमा लगा हुआ है, फिर व्लादिमीर पूरा लिखा है, फिर डॉट लगा है, फिर ईयर लिखना है। देखिए ईयर, ईयर में क्या लिखेंगे 2000, फिर डॉट, फिर जनरल टाइटल आर्टिकल, तो जो भी टाइट आपका टाइटल है, आर्टिकल का टाइटल है उसको लिखेंगे, लेकिन ये भी डबल हेडेड एरो में है देखिए, और इसमें भी फुल स्टॉप है। तो the evolving European model of professional sports finance, clear. उसके बाद जनरल का नेम लिखना है, जनरल का नेम कैसा है, इटालिक में है, देखिए जनरल का नेम इटालिक में ही है, है ना। उसके बाद नंबर रहेगा बाद फिर कॉमा है, कॉमा के बाद नंबर ऑफ इशू नंबर है, फिर यहाँ पे मंथ भी पूछा जाता है तो मंथ लिखेंगे, फिर सेमी कॉलन और पेज रेंज लिखा जाता है। पेज रेंज लिखने के बाद आपका जो भी लिंक है उसको लिख दिया जाता है, क्लियर।
तो देखिए अब इस वाले अगर समझें तो ऑथर का लास्ट नेम हमने लिख दिया, फिर कॉमा यूज़ किया है, उसके बाद फर्स्ट नेम को पूरा लिखे हैं, फिर फुल स्टॉप यूज़ किया है, फिर ईयर लिखा गया, ईयर के बाद फिर फुल स्टॉप, फिर डबल हेडेड एरो में आपको कॉमा में जर्नल का आर्टिकल लिखना है, सॉरी टाइटल लिखना है। तो हमने टाइटल लिखा पूरा। तो इसमें भी देखिए टाइटल में, अब इसमें भी एक चीज़ ध्यान रखेंगे, टाइटल का पहला लेटर देखिए कैपिटल, ये भी कैपिटल, ये भी कैपिटल, ये भी कैपिटल, ये भी कैपिटल, ये सब क्या है देखिए, सब जब का जो वर्ड है ना, जो मेन मेन वर्ड है उसका पहला पहला लेटर क्या होता है, इसमें भी कैपिटल होता है। शिकागो में भी क्या होता है, कैपिटल होता है, और एमएलए में भी कैपिटल होता है। लेकिन एपीए फॉर्मेट में ओनली फर्स्ट लेटर बस कैपिटल होता है। इस चीज़ को याद रखेंगे, जब एग्जांपल्स में आपसे पूछा जाएगा ना, चार ऑप्शंस दिया जाएगा, इसमें से कौन सा एमएलए फॉर्मेट है, एपीए फॉर्मेट है, तो आप इन्हीं चीज़ों को देख करके बता पाएंगे। इसीलिए मैंने इस वीडियो लेक्चर को सेपरेट बनाया है ताकि आपको तीनों में कंपेरिजन करके एक एक एग्जाम्पल के साथ जो मेन हम लोग आर्टिकल के बारे में समझना था कि हमें किसी भी रिसर्च आर्टिकल को कैसे लिखना है, रेफरेंस को, उसके लिए मैंने इस वीडियो लेक्चर को प्रिपेयर किया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अगस्त है, मंथ पूछा जाता है, मंथ इस, इसमें मंथ रहता है ना, शिकागो में एक मंथ रहता है, पेज रेंज, इन सब चीज़ों को आप लोगों ने देख लिया। तो इन तीनों एग्जाम्पल को अच्छे से लिखिए और जो जो डिफरेंस है ना आप उसको ध्यान से थोड़ा देना पड़ेगा आपको, तभी जाकर के आप तीनों फॉर्मेट को समझ पाएंगे, ठीक है। अब हम चलते हैं थोड़ा डिफरेंस को देख लेते हैं। तो देखिए एपीए का full form American Psychological Association, MLA का full form Modern Language Association. तो इसमें देखिए इन टेक्स्ट साइटेशन होता है। अब देखिए अगर आप रिसर्च पेपर लिखेंगे ना तो एक तो टाइटल पेज होगा, पहला पेज होता है और टाइटल पेज होता है। टाइटल पेज के बाद जब दूसरा पेज होता है जिसमें आपने पूरा रिसर्च पेपर लिखा है, तो जब रिसर्च पेपर जब लिखते हैं आप तो कहीं ना कहीं किसी न किसी पेपर से आपने उस चीज़ को लिया होगा, उसको थोड़ा बहुत चेंजेस करके आपने लिखा होगा, तो आपको क्या करना पड़ता है, उसको साइट करना पड़ता है, मतलब उस पेपर को आपको क्रेडिट देना पड़ता है। तो जब पेपर को आपने आप लिखते हैं ना तो उसी टाइम उसको क्या करना रहता है, साइटेड करना रहता है, मतलब ऑथर का नाम, ईयर या पेज नंबर आपको बता करके बताना रहता है कि मैंने इस पेपर से इसको लिया है, तो उसी को बोलते हैं इन टेक्स्ट साइटेशन। तो जब पेपर को जब हम लिखते हैं तो टेक्स्ट के बगल में जब साइटेड रहता है ना तो उसको इस फॉर्मेट में लिखा जाता है। इसमें देखिए स्मिथ, मतलब इसका लास्ट नेम है राइटर का, इसको मैंने इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में पूरा डिटेल में भी बताया है मैंने, आप उसको देखेंगे तो। और ईयर को लिखा जाता है कॉमा के साथ, तो लास्ट नेम राइटर का और ईयर को लिखा जाता है कॉमा के साथ, ठीक है। लेकिन एमएलए फॉर्मेट में, एमएलए फॉर्मेट में ओनली लास्ट नेम को लिखा जाता है और पेज नंबर को लिखते हैं। इसमें क्या है, ये पेज नंबर याद रखेंगे, डिफरेंस बता रहा हूँ मैं। पेज नंबर को लिखते हैं, इसमें किसको लिखते हैं, इसमें ईयर को लिखा जाता है। टाइटल का रेफरेंस, इसको रेफरेंस बोलते हैं, इसमें क्या बोलते हैं, वर्क साइटेड बोला जाता है। एमएलए में रेफरेंस नहीं बोलते, क्या बोलते हैं उसको, वर्क साइटेड बोलते हैं, ठीक है। ऑथर का नेम कैसे लिखते हैं मैंने पहले ही बताया है, लास्ट नेम का पूरा लिखते हैं और फर्स्ट नेम का एक लेटर को लिखते हैं, है ना। तो ए, जैसे कि अन्ना स्मिथ पूरा नाम है उसका, तो ए, ए को लिए हैं और लास्ट नेम का स्मिथ को लिया, कॉमा लगाते हैं। इसमें सेम है, स्मिथ को लेते हैं, कॉमा लगाते हैं, पूरा नाम लिखते हैं, मैंने बता चुका हूँ इसको, ऑथर का नेम को, है ना।
कैपिटलाइजेशन को भी मैंने बताया है कि इसमें पहला लेटर बस कैपिटल होगा, उसके बाद अगर फिर से दोबारा अगर लेटर आता है तो वो कैपिटल होगा, अगर उस सब टाइटल के फॉर्म में है तो इसमें सभी वर्ड क्या होता है, देखिए कैपिटल है, इसमें ए भी कैपिटल, क्यू, गाइड, हाँ जी एफ सब क्या रहता है कैपिटल में है। टाइटल पेज, इसमें टाइटल पेज रिक्वायर्ड होता है, इसमें टाइटल पेज का कोई ज़रूरत नहीं होता है। तीन सब चीज़ों को भी मैंने प्रीवियस वीडियो लेक्चर में और अच्छे से एक्सप्लेन किया है, जिसमें मैंने दिखाया भी है पेपर को लिखा हुआ, ठीक है, तो आप उसको भी देख सकते हैं। तो उसी चीज़ को यहाँ पर और डिटेल में अगर आप समझना है तो इसको पढ़ सकते हैं, सेम चीज़ों को यहाँ पर बताया गया है एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। टाइटल पेज किसमें रिक्वायर्ड होता है, टाइटल पेज किसमें रिक्वायर्ड नहीं होता है, इन सब चीज़ों को भी इसमें एक्सप्लेन किया गया है। एक बार थोड़ा इस एमसीक्यू को मैंने प्रीवियस वीडियो लेक्चर में भी एक्सप्लेन किया है, बट इसमें थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, APA format is writing style guide and format produced by the. तो जो एपीए फॉर्मेट का जो राइटिंग स्टाइल है उसको किनके द्वारा बनाया गया है, तो किनके द्वारा बनाया गया है, तो अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन के द्वारा ही बनाया गया है। यही इसका क्या है, फुल फॉर्म भी है। तो आंसर क्या याद रखेंगे, ए, अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन। इसमें देखिए असेंबली, असेंबली कंफ्यूजन नहीं होना है, इसीलिए मैं प्रॉपरली बोल रहा हूँ कि अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन याद रखेंगे आप। दूसरा question, in reference written in APA style arrange the information pertaining to the reference in the correct order. तो एपीए स्टाइल में आपको करना है तो सिंपल सी बात है, हमने एपीए स्टाइल में देखिए क्या क्या था हमारा, सबसे पहले देखिए एपीआई स्टाइल में ऑथर का नाम पहले रहता है, लास्ट नेम, फिर फर्स्ट नेम, फिर ईयर ऑफ पब्लिकेशन होता है, फिर टाइटल होता है, फिर जनरल होता है ना एपीआई फॉर्मेट में। अब यहाँ पे देखिए उसी को यहाँ पे पूछा गया है। तो सबसे पहले क्या रहता है, ऑथर का नेम रहता है, तो फर्स्ट हो गया। फिर उसके बाद क्या रहता है, हमने देखा था, अब यहाँ पर वॉल्यूम नंबर है, डी वाई नंबर। अब डी वाई नंबर तो सबको पता है, डी वाई नंबर जो भी लिंक का जो नंबर होता है वो सबसे लास्ट ही होता है, तो फोर्थ में रखेंगे इसको। टाइटल आपका सेकंड, सेकंड हो जाएगा, उसके बाद वॉल्यूम नंबर आपका क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो one two D C D B A, C D B A, तो आंसर क्या है इसका, फोर, ठीक है। बहुत आसान है, इसको देखेंगे तो। Arrange the following in correct sequence according to API style. अब देखिए एपीआई स्टाइल में भी अरेंज करना है, तो सबसे पहले क्या होता है, ऑथर का नेम होता है, हमें देखना है, देखे हम लोगों ने। ऑथर के नेम के बाद मैंने क्या बोला था, ईयर ऑफ पब्लिकेशन, एपीए में ना, एपीए में अगर ये एमएलए होता तो ईयर ऑफ पब्लिकेशन बाद में आता है ना। उसके बाद रिसर्च का आर्टिकल होता है, थर्ड हो जाएगा, फिर जनरल का नेम फोर्थ हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, सबसे पहले डी, उसके बाद है B, D B A C, D B A C, ठीक है। तो इस टाइप से क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेगा CG SET की एग्जाम में, चाहे इस टाइप से अरेंज करने वाला आ सकता है या फिर आपको अलग-अलग चार एग्जाम्पल्स दे देंगे, उसके बेस से बताना है कि इसमें इस एपीए फॉर्मेट कौन सा है, ठीक है। अब देखिए एक लास्ट क्वेश्चन है, in reference with APA style the first name of author is written first. अब देखिए इसमें बोला जा रहा है कि एपीए शैली के संदर्भ में लेखक का पहला नाम पहले लिखा जाता है, गलत। मैंने अभी बताया था कि ऑथर का लास्ट नेम को पहले लिखा जाता है, तो पहला स्टेटमेंट तो गलत है कि लेखक का पहला जो पहला लेटर है लेखक का उसको नहीं लिया जाता पहले, है ना, पहला नाम को, दूसरे नाम जो लास्ट नेम है उसको पहले लिखा जाता है, ठीक है। उसके बाद in reference in APA style the year of publication is written after the page number. अब देखिए जो ईयर ऑफ पब्लिकेशन जो हम लोग लिखते हैं ना, प्रकाशन का वर्ष पृष्ठ संख्या के बाद लिखा जाता है, गलत। पृष्ठ संख्या का वर्ष या प्रकाशन का वर्ष जस्ट ऑथर के नाम के बाद लिखा जाता है। यहाँ पर देख भी सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे, है ना, मैंने यहाँ पर ऊपर में बताया था, अभी हम लोगों ने देखा एपीआई स्टाइल का था। तो देखिए ऑथर का नेम है यहाँ से यहाँ तक, उसके बाद ईयर ऑफ पब्लिकेशन, फिर टाइटल, फिर ये, जबकि ये पेज नंबर तो बहुत बाद में है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दोनों के दोनों स्टेटमेंट क्या है, गलत है आपके, है ना, दोनों के दोनों स्टेटमेंट गलत है, तो answer second, both statement one statement true are false, ठीक है। तो इस टाइप से क्वेश्चंस आपको आएगा, इसलिए मैंने इसको समराइज किया है एक छोटा सा video lecture, video series video बना करके, ताकि आपको तीनों में कंपैरिजन कर पाओ। और ये वीडियो लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि एग्जाम यहीं से क्वेश्चन पूछने के चांसेस है। बाकी आपको डिटेल में समझना है तीनों फॉर्मेट्स को, कुछ कुछ डिफरेंसेस भी है, उन चीज़ों को भी एक बार आप देख लें, मतलब इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर को आप एक बार देख लें, बट इस वीडियो लेक्चर को आप इसको आपको देखना ही देखना है और इसको अपने कॉपी में नोट करना है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।